हेलो बच्चों, तो आज जो टॉपिक है आपके लिए that is coagulant and anticoagulant. कौन सा? Coagulants और Anticoagulants क्या होते हैं भाई? Coagulants क्या होते हैं, Anticoagulants? देखो सिंपल सी चीज़ है कि हमारी बॉडी अपने आप में हीमोस्टेसिस मेंटेन करके रखती है। हीमोस्टेसिस मीन्स सब कुछ कांस्टेंट इक्विलिब्रियम में, कहीं कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। तो जो Coagulants का केस है, तो कोगुलेशन में क्या होता है, कहीं पे मान लिया सपोज करो कि कहीं पे टिश्यू है, है ना, और यहाँ पे किसी तरह की कोई इंजरी हो जाए, क्या हो जाए, इंजरी। अगर इसमें इंजरी हो गई तो क्या होगा, ब्लड बह जाएगा, बह जाएगा। लेकिन हमारी बॉडी क्या हीमोस्टेसिस मेंटेन करके रखती है कि कहीं कोई समस्या ना हो, बिल्कुल परफेक्ट है, हर चीज़ का एक क्या है, स्टैंड बाई मोड रेडी है। मीन्स इंजरी हुई, ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई, तो क्या होगा, जो यहाँ की ब्लड वेसल्स होंगी ये कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती हैं। क्या कर जाती हैं? कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती हैं, जिससे कि क्या होता है, जो प्लेटलेट्स होती हैं वहाँ पे मैक्सिमम जाके स्टोर हो जाती हैं। जैसे कि वहाँ के जो टिश्यूज होंगे, जो डैमेज होंगे, भाई है यहाँ के टिश्यू डैमेज हो गए, जब डैमेज होंगे तो ये क्या रिलीज करेंगे, थ्रोम्बोप्लास्टिन। टिश्यूज क्या रिलीज करेंगे, थ्रोम्बोप्लास्टिन। अब थ्रोम्बोप्लास्टिन को क्या है, ये एक्टिवेटर का काम करता है। कौन एक्टिवेट करता है, थ्रोम्बोप्लास्टिन। मीन्स देखो क्या, टिश्यू सबसे पहले इंजरी हुई, इंजरी से टिश्यू क्या रिलीज करेंगे, थ्रोम्बोप्लास्टिन। ये क्या है, एक्टिवेट प्रोथ्रोम्बिनेज। जो प्रोथ्रोम्बिनेज होता है एंजाइम, उसको क्या कर, वो क्या करता है, उसको उसको एक्टिवेट करने का काम करता है। प्रोथ्रोम्बिन जब एक्टिवेट होगा, देखो प्रोथ्रोम्बिन क्या है, ये इनएक्टिव पड़ा हुआ है भाई, इधर टिश्यू में इंजरी हुई, क्या हुआ, प्लेटलेट्स स्टोर हो गई कहाँ, टिश्यू के पास जहाँ पे इंजरी हुई है। वो क्या करेगा, रिलीज करेगा थ्रोम्बोप्लास्टिन। थ्रोम्बोप्लास्टिन किसका काम करेगा, इसको एक्टिवेट करने का काम करेगा। क्या करेगा, इसको प्रोथ्रोम्बिन को, प्रोथ्रोम्बिन जो इनएक्टिवेट कंडीशन में एक्टिवेट करने का काम करेगा, जिससे होगा क्या, प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेटर कौन सा है हमारा, थ्रोम्बोप्लास्टिन, ठीक, कैल्शियम आयन की प्रेजेंस में। और जो क्लॉटिंग फैक्टर है टेन ए, ठीक, वन से लेके थर्टीन तक क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं। कितने से, वन से लेके थर्टीन तक क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं, जिससे यहाँ पे क्या है, एट नाइन टेन इनका इस्तेमाल होता है, जिसकी से क्या होगा, प्रोथ्रोम्बिन बनेगा थ्रोम्बिन में। यानी प्रोथ्रोम्बिन क्या है, ये इनएक्टिव फॉर्म है जो एक्टिव फॉर्म में आ जाता है, थ्रोम्बिन बन जाता है। अब ये थ्रोम्बिन क्यों बना है, क्योंकि जो थ्रोम्बिन होता है, ये जो फिब्रिनोजन है, ये है इनएक्टिव। क्या है, इनएक्टिव। इस इनएक्टिव फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कन्वर्ट करता है हमारा कौन? थ्रोम्बिन। कौन कन्वर्ट करता है? थ्रोम्बिन। और ये फिब्रिन क्या है? फिब्रिन क्या है? ये इसी तरह का ये जो मेस लाइक स्ट्रक्चर बना हुआ है, इसी मेस लाइक स्ट्रक्चर में सारी की सारी प्लेटलेट्स आके यहाँ पे ब्लड सेल्स आके फंस जाती हैं, ट्रैप हो जाती हैं, और यही क्या हो जाता है? इनसॉल्युबल क्लॉट होता है। इसी को हम क्या बोलते हैं? ब्लड क्लॉटिंग। क्या होता है? इसी को बोलते हैं ब्लड क्लॉट। ठीक, तो ये एक सिंपल थोड़ा सा प्रोसीजर था जो बहुत ज़्यादा जानने की, क्योंकि चूंकि हम लोग मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पढ़ते नहीं हैं, हमारे में है नहीं, नीड नहीं थी, लेकिन चूंकि कोगुलेशन पढ़ रहे हैं इसलिए इंपॉर्टेंस जाननी इसकी जरूरी जरूरी थी। अब बात ये करते हैं कि अब ये बताओ, अगर ब्लड बहने लगे किसी का और रुके नहीं, किसी हर किसी को कभी ना कभी कहीं ना कहीं चोट लगती रहती है। अब चोट लगी और ब्लड का बहना अगर नहीं रुक रहा है तो क्या होगा? बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी, है ना। आदमी की सर्जरी भी नहीं हो सकती, किसी तरह की कोई बीमारी हो जाए। ये किस केस में होता है? एक डिजीज़ का नाम सुना होगा, रॉयल्स डिजीज़ बोलते हैं उसको। कौन सी? रॉयल्स डिजीज़ बोलते हैं, या फिर और क्या बोलते हैं? ब्लीडर्स डिजीज। क्या? ब्लीडर्स डिजीज। नहीं याद आया? अब याद आएगा। हीमोफीलिया। क्या? Haemophilia. Royals disease, bleeders disease या हीमोफीलिया, ये एक डिजीज है जिसके अलग अलग नाम हैं। इसमें ये क्लॉटिंग फैक्टर, जो क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं, ये प्रेजेंट नहीं है। कौन कौन से क्लॉटिंग फैक्टर? कौन सा clotting factor eight and nine, clotting factor eight and nine absent होता है जिनके अंदर क्या, जिनको हीमोफीलिया हो जाता है। और ये कैसा है? ये जेनेटिक है। जो एक्स क्रोमोसोम होता है, एक्स क्रोमोसोम वो कैरियर होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए? हीमोफीलिया के लिए। ये एक तरह की जेनेटिक डिजीज है, मीन्स उनके जीन्स में ही ये क्लॉटिंग फैक्टर नहीं होता है। उनको किसी तरह की कोई बीमारी हो जाए तो ब्लड लगातार लॉस होता रहता है, जिससे कि किसी भी तरह का कुछ भी अनहोनी हो सकती है। तो इनमें अगर पूछा जाए कौन सा फैक्टर नहीं, तो फैक्टर एट एंड फैक्टर नाइन नहीं होता है जिनको रॉयल्स डिजीज या ब्लीडर्स डिजीज या हीमोफीलिया होती। बहुत रेयर केस में ये प्रॉब्लम होती है। ठीक, तो अब समझ में आया कि भाई कोगुलेशन क्यों जरूरी है। एंटी कोगुलेशन हम बाद में पढ़ेंगे। कोगुलेशन जरूरी है जिसके लिए हमारे पास दो ड्रग हैं, थ्रोम्बिन एंड menadaione. हमारे ब्लड में कोगुलेशन कैसे क्लॉट होता है वो एक प्रोसीजर बता दिया। इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है हमारा? विटामिन के। कहते हैं ना, विटामिन के खाते रहो, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ब्लड क्लॉटिंग के लिए।
है ना। जैसे कहीं भी अगर ब्लड बहने लगा तो क्या कहते हैं, विटामिन के की कमी नहीं होनी चाहिए, अगर कमी है तो जल्दी से ब्लड की क्लॉटिंग नहीं होगी। तो थ्रोम्बिन और menadaione ये दो ड्रग हैं जो एक्ट एज coagulants की तरह यूज होती हैं। अब इनका बारे में देख लेते हैं भाई। menadaione, menadaione में क्या स्ट्रक्चर IUPAC, दोनों पढ़ना है क्योंकि एस्ट्रिक मार्क है। अब ब्रांड नेम की बात करें तो मेनाफ्थोन क्या है, मेनाफ्थोन, ये मेनाफ्थोन क्या है, ब्रांड नेम है menadaione का। याद रहे कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है coagulants and anticoagulant तुम्हारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। शॉर्ट नोट बहुत पूछा जाता है, स्पेशली मैं ये तो नहीं बोल सकता कि ड्रग पूछी जाएगी, लेकिन menadaione पूछी, अगर पूछी भी गई तो menadaione पूछी जाती है। 90% क्या है यही पूछा जाता है। मैंने 5 साल के प्रीवियस ईयर के पेपर्स दिए हैं, उसमें जाके आप लोग देख सकते हो, ठीक। तो menadaione देखते हैं भाई, ये स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि मैं मिटाने जा रहा हूँ। इसमें क्या होता है, menadaione है ना, तो menadaione में एक रिंग होती है जिसको बोलते हैं नेफ्थाक्विनोन रिंग। इसमें क्या है, सिंपल सा है, देख लो ध्यान से, याद हो जाएगा भाई। ये आपने बना ली क्या, बेंजीन रिंग, ठीक। यहां तक कोई समस्या? कोई समस्या नहीं भाई, वेरी गुड, ठीक है। ये क्या है, एक इधर करो एक इधर करो और ये ऐसे नंबरिंग कर दो भाई, 1 2 3 है ना, 4 5, फिर नंबरिंग करते जाओ। अब ये क्या है, नेफ्थाक्विनोन रिंग है। कौन सी, नेफ्थाक्विनोन रिंग। 1 और 4 पोजीशन पे, 1 और 4 पोजीशन पे क्या है, डाइओन लगा हुआ है, इसीलिए 1 4 नेफ्थाक्विनोन बोलते हैं, ठीक। 1 4 नेफ्थाक्विनोन। ये रिंग अगर आपको पता चल गई तो फिर आगे समस्या खत्म। एक बेंजीन रिंग है, साइड में एक रिंग और है, रिड्यूस्ड रिंग है, है बेंजीन की ये भी, लेकिन रिड्यूस्ड रिंग है। 1 और 4 पोजीशन पे इस पे क्या है, कीटोन ग्रुप लगा हुआ है, ठीक। तो अगर इतना पता चल गया तो देखो ध्यान से, इसी पे सी एस थ्री लगा दो, सिर्फ इसी पे सी एस थ्री लगा लो, क्या हो जाएगा, menadaione. नाम क्या है, दूसरी पोजीशन पे 2 मिथाइल। अब इसमें क्या है भाई, 2 मिथाइल, इस रिंग का क्या नाम है, 1 4 नेफ्थाक्विनोन, ठीक। अब ये लिखने से फायदा एक और होगा, आपको एक रिंग के बारे में पता चला कि ये रिंग नेफ्थाक्विनोन की रिंग है। कई बार एग्जाम में रिंग बनाने को आ जाता है, वो क्या करते हैं, एक नाम दे देते हैं कि भाई चलो इंडोल की रिंग बनाओ, पायरॉल की रिंग बनाओ, वन फोर नेफ्थाक्विनोन की रिंग बनाओ, है ना। इस तरह से भी क्वेश्चन आए हुए हैं। तो जब एग्जाम आने वाला होगा पचास क्वेश्चन मैं इस तरह के बना के दे दूंगा, उनको रट लेना, आपका काम हो जाएगा। ठीक, तो क्लियर हो गया भाई, नेफ्थाक्विनोन रिंग पता चल गई, दूसरी पोजीशन पे हमने मिथाइल ग्रुप लगा दिया तो क्या हो गया, टू मिथाइल वन फोर नेफ्थाक्विनोन। ये इसका क्या है, आईयूपीएसी प्रॉपर्टीज। अच्छा, खास चीज क्या है, एनालॉग ऑफ विटामिन के है। एनालॉग मतलब उसी के सिमिलर काम करता है जैसे हमारा विटामिन के करता है। कलर की बात करें तो ब्राइट येलो कलर का क्रिस्टलाइन पाउडर होता है, ब्राइट येलो कलर का क्रिस्टलाइन पाउडर होता है। ऑर्डर क्या है, फेंट ऑर्डर कैरेक्टरिस्टिक होती है। टेस्ट की बात करें, स्लाइटली बिटर इन टेस्ट होता है। कहीं कई बुक में लिखा हुआ है टेस्टलेस, बट बहुत स्लाइट बिटर टेस्ट होता है। सॉल्युबिलिटी की बात करें, इनसॉल्युबल होता है वाटर में, लेकिन कंप्लीट सॉल्युबल होता है किसमें, क्लोरोफॉर्म में, ऑयल में, ईथर में। मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो एक सौ पाँच से एक सौ सात डिग्री सेल्सियस पे ये मेल्ट हो जाता है। ठीक, उसके बाद लास्ट में यूज की बात करें तो कैसा है, एंटी हीमोरेजिक कंडीशन एक्शन इसका होता है। मींस कहीं से अगर हीमोराइड्स वगैरह किसी को हो जाते हैं, ब्लड लॉस लगातार बॉडी से होता रहता है, वहां पे ये क्या Coagulants का काम करते हैं, मींस एंटी हीमोरेजिक एक्शन होता है इनका। ठीक, menadaione और क्या करते हैं भाई, इरिटेट करते हैं mucous membrane, respiratory passage and skin को। ठीक, ऑफिशियल प्रिपरेशन या फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन की बात करें तो menadione आईपी एंड बीपी। ठीक, ये इसमें क्या menadaione ही मोस्टली पूछते हैं Coagulants में। अब हम लेते हैं कौन सा नेक्स्ट एग्जांपल, कौन सा हमारा Anticoagulants. तो Anticoagulants, Anticoagulants क्या होते हैं भाई, इनका क्या काम होता है भाई? कोगुलेशन हमने देख लिया, कोगुलेशन के जस्ट अपोजिट, कोगुलेशन का काम क्या करते हैं, वो ब्लड को बहने से रोकते हैं। ठीक, ब्लड को क्लॉट करते हैं। अब ये क्यों है भाई Anticoagulants, ये ब्लड को क्या करते हैं, क्लॉट नहीं होने देते, मीन्स बहने देते हैं। अब इसकी क्या जरूरत है, क्यों आया भाई ये, इसकी क्या नीड है? अब सोचो कि वेन्स में या आर्टरीज में ब्लड फ्लो हो रहा है, फ्लो हो रहा है, अगर किसी भी तरीके से यहां पे क्लॉट हो गया या छोटे छोटे से क्लॉट ब्लड के साथ बहने लगे, ब्लड का रास्ता सकरा हो जाएगा, प्लस ये क्लॉट कहीं भी फंस सकते हैं। ठीक, तो प्रॉब्लम हो सकती है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ब्लड कहने का मतलब अगर Anticoagulants हमारे ब्लड में ना हो तो ये क्या है, नसों में खून जम जाएगा, और नसों में खून जम जाएगा तो इंसान जिंदा नहीं रह पाएगा, क्योंकि खून जम जाएगा तो जो ब्लड का काम है हर सेल तक न्यूट्रिएंट्स पहुंचाना और हर सेल से वेस्ट मटेरियल को क्या वापस लेके आना और एक्सक्रीट करवाना, ठीक, ये सारा काम क्या करता है, ब्लड करता है हमारा। तो जब ब्लड ही नहीं पहुंच पाएगा, क्लॉट हो जाएगा, उस नस में ब्लड नहीं जाएगा। और ये सब क्या है, हमारी बॉडी क्या है, पूरा जो ब्लड सर्कुलेशन है क्लोज्ड सिस्टम है। मीन्स एक जगह मामला गड़बड़ हुआ, अगर गाड़ी रुकी तो बाकी जगह भी मामला गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए Anticoagulants भी बहुत ज़रूरी हैं, ठीक। अब Anticoagulants किसी किसी के शरीर में, भाई अच्छा हमारी बॉडी में पहली चीज़ एंटीकोगुलेंट कैसे है, ब्लड में होती है मास्ट सेल्स। क्या होती हैं? मास्ट सेल्स होते हैं हमारे ब्लड में। यही जो मास्ट सेल्स हैं यही जो है सिक्रीट करते हैं heparin को। किसको? Heparin सिक्रीट होता है कहाँ से? मास्ट सेल से। और मास्ट सेल्स कहाँ पे हैं? हमारे ब्लड में हैं, ठीक। ब्लड में मास्ट सेल होते हैं जो heparin सिक्रीट करते रहते हैं जैसी जरूरत होती है उस हिसाब से, ठीक। अब और क्या हो सकता है भाई, जैसे वेनस थ्रोम्बोसिस, थ्रोम्बोसिस मतलब थक्का जमना, खून का थक्का जम जाता है, या फिर पल्मोनरी इम्बोलिज्म। पल्मोनरी इम्बोलिज्म मतलब फेफड़ों में, फेफड़ों में खून के थक्के जम गए हैं वो अगर, तो या कार्डियक इन्फ्रक्शन, फेफड़ों में अगर खून के थक्के जम गए हैं तो इन सब चीज़ों के, या वेन्स में नसों में खून के थक्के जम गए हों, है ना, इन सब चीज़ों की वजह से क्या होगा, कार्डियक इन्फ्रक्शन हो सकता है। क्यों? क्योंकि भाई जाहिर सी बात है, ब्लड का काम है, ब्लड को टारगेट मिला है कि इस वेन से आपको ब्लड यहाँ तक पहुँचाना है टारगेट आर्गन तक, और यहाँ पे क्या है, इम्बोलिज्म हो रखा है, थक्का जम रखा है, ब्लड क्या करेगा, पूरी ताकत लगाता रहेगा, पूरी ताकत। अब आप घर पे मोटर चलाओ और मोटर से पानी ना निकलने दो तो क्या होगा, वो और तेज ढकेलेगा और तेज ढकेलेगा। अगर उसकी जितनी ताकत है उस ताकत से अगर आपका हाथ हट गया और पानी निकल गया तो ठीक, नहीं तो क्या होगा, मोटर जल जाएगी, बंद हो जाएगी। ठीक उसी तरह से हमारा हार्ट है, हार्ट की मसल्स काम करती रहेंगी, ताकत लगाती जाएंगी ताकि ब्लड फोर्सफुली बहता रहे, लेकिन एक स्टेज के बाद मसल्स थक जाएंगी और अगर मसल्स थक जाएंगी तो पेन होना शुरू हो जाएगा, और क्या बोलेंगे इसको हम, कार्डियक इन्फ्रक्शन, ठीक। तो इन सब चीज़ों के ट्रीटमेंट के लिए चीज़ें ना होने पाए, ब्लड में एंटीकोगुलेंट का होना बहुत ज़रूरी है। कुछ केसेस में अगर मान लिया हेपा, जैसे हमारी बॉडी में क्या heparin, heparin क्या है, एज ए Anticoagulants. Heparin की मात्रा अगर कम हो गई कहीं पर भी, या मान लिया फिर इसीलिए वेनस थ्रोम्बोसिस हो गई किसी भी रीजन से, या पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो गया, तो क्या करते हैं, दवाएं दी जाती हैं एज ए Anticoagulants, जैसे Bishydroxycoumarine और warfarin सोडियम। इसको दो पार्ट में इस ट्रीटमेंट में जो ड्रग्स यूज की जाती है यानी Anticoagulants, इनको दो पार्ट में, एक आईवी यानी क्या है इंट्रावेनस Anticoagulants और ओरल Anticoagulants. इंट्रावेनस में आईवी में हमारा heparin है और ओरल की बात करें तो Bishydroxycoumarine या warfarin सोडियम, ये तीन ड्रग्स है हमारे में। देखो हमने menadaione और थ्रोम्बिन जो था, दो ड्रग कैसी थी, एज ए Coagulants थी। तीन ड्रग ये हैं जो एज ए Anticoagulants, इसलिए दोनों को मैंने सेपरेट सेपरेट पढ़ा दिया कि कंफ्यूजन ना हो। ठीक, heparin की बात करें, heparin हमारी बॉडी में मास्ट सेल से सिक्रेट होता है और अगर कम पड़ जाए तो इसको सिंथेसाइज भी करते हैं। कहाँ से आइसोलेट किया जाता है, ये क्या है, म्यूकोपॉलीसैकेराइड होता है, इसको आइसोलेट किया जाता है ऑक्स के लंग से, intestinal mucosa of oxen, pig या शीप से। ठीक, इन जगहों से इसको क्या करते हैं, एक्सट्रैक्ट किया जाता है, आइसोलेट किया जाता है। ब्रांड नेम क्या है, हिपैरिनिक एसिड। Heparin का ब्रांड नेम हिपैरिनिक एसिड है। ये दो फॉर्म में मिलता है, एक heparin कैल्शियम, एक heparin सोडियम। जो heparin कैल्शियम है उसका जो ब्रांड नेम है कैल्सीपेरिन, और जो heparin सोडियम है उसका ब्रांड नेम है हिपेरिनॉर और हेप्सल। ठीक, तो ये क्लियर हो गया। प्लेन heparin है तो हिपेरिनिक एसिड, कैल्शियम के साथ है कैल्सीपेरिन, सोडियम के साथ सॉल्ट बना है हिपेरिनॉर या हेप्सल। प्रॉपर्टीज की अगर हम बात करें तो प्रॉपर्टी कैसी भाई, वाइट क्रीमी वाइट कलर, या तो वाइट या क्रीमी वाइट, ऑर्डरलेस रहता है और टेस्ट कैसा है, कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट रहता है इसका। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो फ्रीली सॉल्युबल होता है वाटर में, लेकिन प्रैक्टिकली इनसॉल्युबल होता है एल्कोहल, एसीटोन या बेंजीन में। स्टोरेज की बात करें, stored in well air tight close containers which is resistant from resistant from light. ये बहुत ही ज़्यादा कैसा हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर होता है। यूज़ की बात करें तो यूज़ कहाँ पे, heparin का यूज़ क्या है भाई, Anticoagulants है, मीन्स कहीं पर भी ब्लड क्लॉट हो गया है तो वहाँ पे क्लॉट को क्या किया जाता है, डिसॉल्व किया जाता है। कई बार कहानी आसपास क्या लोगों का एक्सीडेंट हो गया, खून मीन्स सर पे चोट लग गई, कहीं चोट लग गई तो लोग क्या कहते हैं, ब्लड का थक्का जम गया। क्या हो गया, ब्लड का थक्का जम गया। उसके लिए क्या है, Anticoagulants देना पड़ता है, heparin देना पड़ता है। वो क्या करेगा, कोशिश करेगा फोर्सफुली जो क्लॉट बन गया है उसको डिसॉल्व करने का काम करेगा, जिससे ब्लड जो है बिल्कुल सही तरीके से फ्लो हो सके बॉडी में। ठीक, used in prevention and arrest deep vein. क्या होता है कि अगर Anticoagulant ब्लड के अंदर नहीं है तो वेन में अरेस्ट हो सकता है। वेन में अरेस्ट होने का मतलब यहाँ पे ब्लड क्लॉट हो सकता है, क्लॉट हो जाएगा तो ब्लड फ्लो सही तरीके से नहीं हो पाएगा। तो इसके ये ऐसा ना हो पाए, इस स्टेज को प्रिवेंट करने के लिए heparin का होना जरूरी है। heparin मतलब Anticoagulants. ऑफिशियल प्रिपरेशन की बात करें तो heparin का कैल्शियम के साथ salt as per British pharmacopoeia, heparin का इंजेक्शन आता है, ठीक, heparin injection as per BP, heparin salt sodium है as per BP and IP, ठीक। तो ये बात हुई Anticoagulants की। अब हम heparin, अब हम बात करते हैं काहे की, warfarin की। warfarin की बात करें अगर तो ब्रांड नेम, भाई किसी तरह का कोई एस्ट्रिक मार्क नहीं, इसलिए इसका स्ट्रक्चर आईयूपीएसी पढ़ने की जरूरत नहीं। तो ब्रांड नेम की बात करें तो कंपाउंड 42, ये इस बार जो है एग्जाम में आया था, किसमें, मल्टीपल चॉइस में। तो कंपाउंड 42, वार्फ कंपाउंड 42, warfarin है तो वार्फ कंपाउंड 42, ये दो नाम से इसका ब्रांड नेम है। प्रॉपर्टी की बात करें तो कलर कैसा होता है, वाइट पाउडर होता है, वाइट कलर का। ऑर्डर की बात करें तो किसी तरह का कोई ऑर्डर नहीं होता है, मीन्स गंधहीन होता है। कैसा, गंधहीन, है ना। और टेस्ट की बात करें तो बिटर इन टेस्ट, यानी कैसा है, तीखा, तीखा स्वाद होता है। घुलनशीलता की बात करें, सॉल्युबिलिटी की बात करें तो पानी और अल्कोहल में घुलनशील है। क्या है, घुलनशील, है ना। और स्लाइटली सॉल्युबल होता है क्लोरोफॉर्म और ईथर में, C H C L three chloroform, R O R ether, ठीक। मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो 161 यानी 161 डिग्री सेल्सियस। स्टोरेज की बात करें, stored in well airtight close containers which is resistant from light. और warfarin जो है ये बहुत ही ज़्यादा हाइग्रोस्कोपिक कंपाउंड होता है, मींस अगर एक्सपोज करके रखा गया एटमॉस्फेयर में तो मॉइस्चर गेन कर लेगा, ठीक। ऑफिशियल की बात करें तो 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 ऑफिशियल प्रिपरेशन की बात करें तो warfarin tablet as per British pharmacopoeia, warfarin sodium as per BP, warfarin potassium tablet as per United State pharmacopoeia, warfarin sodium की टैबलेट आती है एज पर यूएसपी। अब बात करोगे कि सर जी यूज नहीं बताया आपने, तो यूज क्या है भाई, सिंपल सी चीज है कि क्या यूज है इसका, एज ए Anticoagulants अगर हम बात करें तो यूज्ड एज Anticoagulants, है ना, Anticoagulants. Anticoagulants का क्या क्या यूज है, ये सारी कहानी आपकी बताई है। वो सारे जो भी हमने Anticoagulants heparin में बताया था, जो कुछ भी heparin में बताया था, है वेन अरेस्ट, कहीं पे इम्बोलिज्म हो जाए, है ना, तो उन सबके ट्रीटमेंट में हेल्प करता है। कहीं भी pulmonary treatment of treatment of pulmonary embolism, ठीक, ये क्या है, यूज हो गए। नेक्स्ट हमारी जो ड्रग है बिसहाइड्रोक्सीकौमेरिन्स, ये क्या है, कौमेरिन कैटेगरी की ड्रग्स हैं। तो ब्रांड नेम की बात करें तो डाइक्यूमेरॉल, डाइक्यूमॉल और डाइकोमेरिन्स, ये क्या है, इसके फेमस ब्रांड नेम है। प्रॉपर्टी की बात करें, वाइट कलर का या वाइट क्रीमी कलर का क्रिस्टलाइन पाउडर होता है। ऑर्डर की बात करें तो फेंट ऑर्डर होता है, और कैसा faint, pleasant, pleasant faint odour होता है, मींस अच्छा लगने वाला है। टेस्ट कैसा है, स्लाइट बिटर टेस्ट होता है। सॉल्युबिलिटी प्रोफाइल की बात करें तो इनसॉल्युबल, पानी में घुलनशील नहीं है, ध्यान रखना, नहीं तो आपके लिए तो सब कुछ पानी में घुलनशील है, ठीक। तो ये क्राइटेरिया अलग है, सॉल्युबिलिटी प्रोफाइल हमेशा धोखा देगी, ध्यान रखना। फ्रीली सॉल्युबल होता है एल्कली हाइड्रोक्साइड में, एल्कली हाइड्रोक्साइड के जो भी सॉल्यूशंस हैं उसमें आपका बिस हाइड्रोक्सी कौमेरिन क्या है, फ्रीली सॉल्युबल होता है। स्टोरेज की बात करें, air tight and light resistant containers, ये भी कैसा है, hygroscopic in nature, hygroscopic in nature होता है। ऑफिशियल की बात करें, ऑफिशियल प्रिपरेशन क्या है भाई, डाइक्यूमेरॉल का यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया, डाइक्यूमेरॉल का कैप्सूल आता है एज पर यूएसपी, डाइक्यूमेरॉल की टैबलेट आती है एज पर यूएसपी। यूज की बात करें तो heparin, warfarin और बिसहाइड्रोक्सीकौमेरिन के यूज तीनों के तीनों यूज सेम है, mean same as heparin and warfarin, ठीक, warfarin बेटर है, आपको पता है अच्छे से कि Anticoagulants क्या होता है, Anticoagulants का क्या यूज होता है, उसी के बेस पे सारा का सारा। एक थ्रोम्बिन मैंने छोड़ दिया है, थ्रोम्बिन इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी थोड़ा बहुत देख लेना, बाकी कंप्लीट आपका Coagulants and Anticoagulants खत्म हो गया। Okay bye.